हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कहां ओपन हो सकता है, कौन से स्टॉक्स है जिसमें आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। कल हमने डिस्कस किया था कि मार्केट अगर गैप अप ओपन हो रहा है, गैप अप ओपन होने के बाद थोड़ा सा एक पुल बैक मिलेगा, पुल बैक में कंटिन्यूशन में जा सकता है। एग्जैक्टली अगर मैं थोड़ा सा पीछे आऊँगा और ये bank Nifty है, यहाँ पे एग्जैक्टली वैसे हुआ है, मार्केट गैप अप ओपन हुआ, ऊपर गया, फिर एक पुल बैक लिया और मार्केट अच्छा खासा ऊपर गया। यहाँ पे हमने बाइंग में ट्रेड लिया, उसके बाद फिर मार्केट एक रेंज में पहुँचा और ऊपर thirty four thousand four hundred के आसपास तक पहुँचा और हमारा एग्जैक्टली टारगेट भी यही था। और यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी बन रहा था। अगर आप थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम में जाओगे तो आपको ये ट्रेंड लाइन भी बहुत अच्छे तरीके से दिख जाएगा। ये ट्रेंड लाइन अगर आप देखोगे तो वन आवर के टाइम फ्रेम पे बहुत सुंदर ट्रेंड लाइन था ये, और इस ट्रेंड लाइन के आसपास पहुँच के मार्केट वहाँ से रजिस्टेंस हिट किया और मार्केट जो है फॉल किया, एक राइजिंग वेज पैटर्न बनाया, वहाँ से हमने बहुत अच्छा प्रॉफिट बुक किया। और आप भी मार्केट में रहे होंगे यार, अच्छा प्रॉफिट बुक किए होंगे। इसलिए मैं कहता हूँ जब लॉसेज हों यार, छोटे छोटे लॉसेज लगने चाहिए कि अगर आपका बड़ा लॉस लग के सारा का सारा आपका कैपिटल खत्म हो जाएगा तो आपको दिक्कत क्या होगा, पैसे ही नहीं रहेंगे तो आप बड़ा प्रॉफिट इस तरह का बुक नहीं कर पाओगे। यहाँ पे हमने काफ़ी सुंदर टारगेट बुक किया, काफ़ी सुंदर प्रॉफिट बुक किया, छोटे छोटे लॉसेज देते रहे और फिर बड़ा प्रॉफिट एक दिन में मिल गया, राइट। तो कल कहाँ मूव हो सकता है, Nifty में भी एग्जैक्टली उस तरह से ही रहा। Nifty में भी हमने मॉर्निंग में बाइंग किया, अच्छा खासा ऊपर गया, उसके बाद फॉल हुआ। और कई सारे स्टॉक्स लाइक टाइटन, कल के सारे स्टॉक्स जो हमने दिए थे वो सारे स्टॉक बहुत अच्छे ट्रेड किए हैं, चाहे टाइटन हो, बजाज फाइनेंस हो, रिलायंस हो, और भी कई सारे स्टॉक्स पे हमने डिस्कशन किए थे और काफ़ी अच्छा मूव उन सब में आया है, राइट। अभी मैं क्या करूँगा, रिमूव कर दूंगा ऑल ड्राइंग यहाँ से, ऑल ड्राइंग मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ, रिमूव ऑल ड्राइंग है। एंड वन डे के टाइम फ्रेम पे एक बार चलते हैं। वन डे के टाइम फ्रेम पे क्या है, हमने क्या डिस्कशन किया था कल, मार्केट एक स्ट्रॉन्ग लेवल का ब्रेकआउट कर रहा है। ये लेवल को फिर से हम मार्क करेंगे इसी सेम लेवल को Nifty पे। वो लेवल कौन सा था, वो लेवल हमने डिस्कस किया था कि इन लेवल्स के ऊपर का लेवल है ये, या अप्रॉक्स अप्रॉक्स ये लेवल को हम मार्क कर सकते हैं, ये लेवल है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे मार्केट ब्रेकआउट करने के लिए ट्राई कर रहा था, बट आज मार्केट ने जो है ब्रेकआउट करने के बाद फिर से फॉल कर दिया है, यानी कि मार्केट 900 के ऊपर अगेन नहीं सस्टेन कर पाया। और कल हमने डिस्कस किया था कि अगर 900 के ऊपर सस्टेन करता है तो मार्केट में एक बहुत अच्छा बूम आएगा। क्या हमने समझाया था, आप सबको याद होगा, यहाँ पे मैंने एक ट्रेंड लाइन इस तरह से मार्क किया था, तो क्या होगा, मार्केट सीधा सीधा जो है यहाँ से एक बहुत बड़ी रैली के लिए निकल जाएगा। लेकिन ज़रूरी था आज के डे पे मार्केट का ऊपर क्लोज होना, बट मार्केट क्लोज नहीं कर पाया। यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे एक ट्रेंड लाइन चल रहा है आपके सामने है, और ये ट्रेंड लाइन हमने मार्क कर दिया। अगर इस ट्रेंड लाइन के नीचे आता है तो मार्केट को बचाना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा, जिस तरह से मार्केट को ऊपर जाते हुए संभालना मुश्किल हो जाता। तो मार्केट नीचे अगर आया तो बड़ा फॉल दे सकता है। मैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाऊंगा और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं क्या करूंगा, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे एक हम सेलिंग इनिशिएट, इनिशिएट करेंगे, बट इस ट्रेंड लाइन को मैं डिलीट करूंगा और एक फ्रेश ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करूंगा intraday के अकॉर्डिंग। intraday के अकॉर्डिंग देखेंगे तो यहाँ पे एग्जैक्टली इस तरह का ट्रेंड लाइन बनता, और ट्रेंड लाइन ने जो है वो ब्रेक डाउन कर दिया है। अभी हम कल सेलिंग कहाँ पे कर सकते हैं, इमीडिएट लेवल पे हमें सेलिंग करना है तो 740 के नीचे हम करते, इवन हम, मैं कह रहा हूँ कि अगर मार्केट फ्लैट खुल जाता है गलती से ना, तो 780 के नीचे भी निकल रहा है तो हम अग्रेसिव होकर सेलिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि देखिए मार्केट में क्या हुआ, पहले मार्केट ऊपर के लिए ट्राई करता रहा, लास्ट में मार्केट ऊपर से रेजिस्टेंस सेट किया और लगातार मार्केट फॉल हुआ। यहाँ पे भी अगर हम देखेंगे पूरी अग्रेसिव सेलिंग है। तो अब अगर बाई चांस समझ लो यहाँ पे किसी ने सेल किया है, आपने सेल किया है या मैंने सेल किया है, यहाँ पे सेल किया है, अगर मार्केट थोड़ा बहुत गैप डाउन या फिर फ्लैट खुल के नीचे क्रॉस कर रहा है तो क्या हम एग्जिट करेंगे? नहीं, हम तो अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करने की कोशिश करेंगे, हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए चले जाएंगे। तो एग्जैक्टली यहाँ पे स्टॉप लॉस होंगे, फिर ट्रेल होके यहाँ पे आएंगे। तो अगर फ्लैट खुल रहा है, फ्लैट करके ये क्रॉस कर रहा है तो हम सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। बट अगर मार्केट बड़ा गैप डाउन खुल जा रहा है तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, फिर हम एक पुल बैक का वेट करेंगे, ऊपर जब आएगा एक पुल बैक फिर हम शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे। एग्जैक्टली अगर बड़ा गैप अप खुल जा रहा है approx approx eight, eight thou-, eight hundred ninety के अबव या फिर इसके ऊपर खुल जा रहा है तो हम बाइंग के लिए एक प्लानिंग करेंगे, शॉर्ट कवरिंग बड़ी तेज़ी से होगी वहाँ पे, राइट। ये हमारा सिनेरियो रहने वाला है। अगर हम बात करेंगे bank Nifty की तो मैं आ जाता हूँ सीधा bank Nifty पे, सॉरी हाँ bank Nifty पे अगर हम देखें, हम्म, हाँ राइट, bank Nifty में भी मैं सारे ड्राइंग्स रिमूव करूँगा, remove all drawing. And bank Nifty थोड़ा सा एक दिन के टाइम फ्रेम पे आपको कुछ चीज़ें समझाने वाली है। एक दिन के टाइम फ्रेम पे बड़े ध्यान से bank Nifty को देखिएगा, बहुत स्ट्रांग लेवल का ब्रेकआउट हो चुका था। क्या हुआ था? स्ट्रांग लेवल का ब्रेकआउट हो चुका था, बट अब रीटेस्ट कर रहा है ऐसा फील हो रहा है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा और छोटा कर देते हैं और इसको यहाँ पे कर देते हैं। ये क्या हुआ, ये पूरा यहाँ पे 13 जून के लेवल का ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट करने के बाद मार्केट रीटेस्ट कर रहा है, ऐसा फील हो रहा है। यहाँ पे एक नेगेटिव कैंडल है। हाँ, अगर आज का लो ब्रेक कर देता है तो ये ब्रेकआउट फेल होता हुआ नजर आ जाएगा, अग्रेसिव लेवल पे सेलिंग होगी। अगर एक गैप अप खुल जाता है तो एक बहुत सुंदर बाइंग की उम्मीद यहाँ पर भी देखने को मिल सकती है। तो क्या करेंगे हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आज का जो लो है वो मार्क कर लेंगे, राइट। यहाँ पे आ गया एग्जैक्टली लो मार्क्ड है ऑलरेडी। मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा और नीचे कर दूंगा, यहाँ पे या यहाँ पे कहीं कर दूंगा। अगर 33,700 का लेवल ब्रेक डाउन हो रहा है तो हम एक सेलिंग के लिए प्लान करेंगे और अच्छी खासी सेलिंग हमें जो है नीचे देखने को मिल सकती है। खुला टारगेट हमारे लिए नीचे है। अगर बड़ा गैप डाउन खुल रहा है तो हम अवॉइड कर सकते हैं, एक प्रॉफिट बुकिंग छोटी सी आ सकती है, देन उसके बाद कंटिन्यूशन पैटर्न में जा सकता है मार्केट। तो एक बड़ा गैप डाउन होगा तो पुल बैक के लिए वेट करेंगे, फ्लैट खुल के क्रॉस कर रहा है सेल करेंगे, बड़ा गैप अप खुल रहा है तो बाइंग के लिए हम प्लानिंग कर सकते हैं। बड़ा गैप अप यानी कि 34,000 के अबव, 34,000 के अबव जाता हुआ मिल रहा है तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। जो ऑप्शन सेलर हैं वो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर बाई चांस से मार्केट गैप डाउन खोल ले रहा है तो बड़े आराम से आप 34,000 के कॉल शॉर्ट करके सेल करके बैठ सकते हैं, राइट। ये हमारे पास कुछ सिनेरियोज हैं। अगर हम बात करें ट्रेड्स की तो सबसे पहले स्टॉक्स की तो हम डीएलएफ में आ जाएंगे।
डीएलएफ में अगर हम चेक करेंगे तो डीएलएफ में हमारे पास क्या है, remove all drawing and one day के टाइम फ्रेम पे, वन डे के टाइम फ्रेम पे हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे डीएलएफ को। यहाँ पे देखिए एक बड़ा बढ़िया ब्रेकआउट किया है और उसका रिटेस्ट कर रहा है। कल मार्केट के ऊपर जाने की उम्मीद बन सकती है अगर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आऊँगा, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट क्या करता है, अगर मार्केट ब्रेकआउट कर रहा है थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल, थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के ऊपर हम एक बाइंग करेंगे। सेलिंग हम कहाँ कर सकते हैं, अग्रेसिव सेलिंग हम बताएंगे आपको, थोड़ा सा जो है इसके नीचे, यानी कि थ्री ट्वेंटी वन के नीचे हम सेलिंग प्लान करेंगे। थ्री ट्वेंटी फाइव के ऊपर डीएलएफ में एक बाइंग प्लान करेंगे। यहाँ पे ये लेवल हमने मार्क कर दिए हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, विप्रो में हम ट्रेड कर सकते हैं। विप्रो बड़े अच्छे तरीके से फॉल हुआ है और विप्रो में देखेंगे हम बहुत बढ़िया लेवल का भी ब्रेकडाउन हो गया, बट ये लेवल आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं रिमूव करूँगा all drawing and one day के टाइम फ्रेम में मैं आ जाऊँगा। वन डे के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लगातार एक नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा था। ट्रेड करता हुआ अभी क्या कर रहा है मार्केट, अभी एक यहाँ पे सपोर्ट एरिया का ब्रेकडाउन कर दिया। सपोर्ट एरिया क्या था, ये ये सपोर्ट एरिया था, इसका ब्रेकडाउन कर दिया है। फिर से फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे आऊँगा। फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे अगर हम देखेंगे, अगर आज का डे लो ब्रेकडाउन कर रहा है, या फिर आप एक काम करो, आ, ये लेवल मार्क कर लो, डे लो से थोड़ा सा नीचे है, फोर ट्वेल्व का लेवल अगर ब्रेकडाउन कर रहा है तो ये अग्रेसिव सेलिंग हम कर सकते हैं। बाइंग के लिए यहाँ पे अवॉइड करेंगे, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ, एक स्टॉक और आप लोगों के लिए मैंने देखा हुआ था, वो स्टॉक का नाम है आरबीएल बैंक, और आरबीएल बैंक भी एक बार मैं लगा ले रहा हूँ। आज सारे छोटे छोटे स्टॉक्स मैंने दिए हैं। आरबीएल बैंक लिमिटेड ये है, ये बीएसई का है, एनएससी लगा ले रहा हूँ। आरबीएल बैंक ये स्टॉक भी मैंने देखा था और मुझे बहुत बढ़िया लगा ये स्टॉक भी। यहाँ पे हमने लास्ट भी बहुत सुंदर पैसा बनाया था, आज भी इसमें सेलिंग का ही अपॉर्चुनिटी है। अगर आप देखोगे वन डे के टाइम फ्रेम पे मैं ले आऊँगा आपको, वन डे के टाइम फ्रेम पर यहाँ पे देखिए लास्ट स्विंग जो है ये ब्रेकडाउन कर रहा है, राइट। लास्ट स्विंग ब्रेकडाउन कर रहा है और बहुत सुंदर सेलिंग यहाँ पर आपको कल के डे में मिलना है। लास्ट स्विंग ब्रेकडाउन क्या है, एक छोटा सा रिटेस्ट करके ये ऊपर जाता हुआ मिल सकता है। तो मैं फिर से फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम लगाऊंगा एंड यहाँ पे रिटेस्ट होता हुआ मिल रहा है। रिटेस्ट होके जैसे ही ये, ये वाला स्विंग्स जो है ब्रेकडाउन कर रहा है, जो कि अप्रॉक्स अप्रॉक्स एट्टी रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसा या फिर एट्टी वन रुपीज़ है, उसके नीचे अगर निकलता है एक बहुत अग्रेसिव फॉल हमें देखने को मिल सकता है। और साथ ही साथ अगर बाई चांस से ये जो बिग कैंडल आया है रेड, ये कैंडल का ब्रेकआउट कर रहा है तो बहुत छोटे से स्टॉप लॉस के साथ एक बाइंग हम प्लान करेंगे। थैंक यू यार, thanks for watching this video.